नमस्कार विद्यार्थियों, Gurukuldham में हिंदी की कक्षा में पुनः आपका स्वागत, अभिनंदन और सत्कार कर रहा हूँ। आशा कर रहा हूँ आप दुरुस्त हैं, तंदुरुस्त हैं, स्वस्थ हैं, प्रफुल्लित हैं, आनंदित हैं और बड़े प्यार से, बड़े आनंदित से और बड़े सुंदर और बेहतरीन तरीके से आप हिंदी विषय का आनंद ले रहे हैं, मजा ले रहे हैं और बड़ी सरलता से आप उसे पढ़ रहे हैं। ऐसा मैं प्रयास भी कर रहा हूँ और ऐसी मैं आशा और अभिलाषा भी कर रहा हूँ। सिलेबस के अनुसार, सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने सारे अध्याय कर लिए हैं। अभी पद्य भाग का क्षितिज पुस्तक भाग दो के पद्य भाग के अंतर्गत हम अंतिम आज पाठ के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। सातवां आठवां चैप्टर आपका कट गया है। आज नौवें अध्याय मंगलेश डबराल के द्वारा लिखा हुआ एक संगतकार नाम से एक कविता है, उसके विषय में चर्चा करने वाले, उसको पढ़ने वाले हैं। उसके बाद हम आगे गद्य भाग में प्रवेश करेंगे। आज का जो हमारा सब्जेक्ट है, आज का हमारा जो टाइटल है, आज का हमारा जो उन्मान है, उसको समझने के लिए थोड़ा सा हमें थोड़ा सा फॉन्ट मोटा कर देता हूं ताकि आपको थोड़ा सही से दिख जाए। ये आज के इस उन्वान को समझने के लिए, समझने हेतु हमें थोड़ा सा स्टेज के ऊपर जाना पड़ेगा, माने स्टेज की कल्पना करनी पड़ेगी। जो प्रोग्राम जहाँ होते हैं, कलाकार जहाँ परफॉर्मेंस करते हैं, उसके ऊपर हमें थोड़ा सा जाना पड़ेगा। खासकर शास्त्रीय संगीत की महफिल कभी आपने देखी होगी तो नहीं देखी है तो थोड़ा सा आप समझने की कोशिश करिए। संगतकार कहते हैं किसको, पहले तो ये बताइए। गायक जो होता है, मुख्य गायक जो गाना गा रहा है, मुख्य गायक के साथ में जो बजाने वाले होते हैं, जो वादक और जो उसके साथ जो गाता है, पीछे जो गा रहा होता है, सहगायक मान लीजिए, वो सहगायक, ये दोनों मिलकर के संगतकार कहलाते हैं, संगत करने वाले। ठीक है, इस पाठ्य वस्तु में इसका ही ज्यादा वर्णन है, सहगायक का, जो पीछे गाने वाला है। ठीक है, उसको सहगायक भी नहीं कह सकते हैं। सहगायक तो साथ साथ गाने वाला होता है, लेकिन ये तो अपना जो अस्तित्व है वो पीछे रखता है और हल्के हल्के स्वर में गाता है, भारी स्वर में भी नहीं गाता, तेज स्वर में भी नहीं गाता।
तो कहने का तात्पर्य यह है, यहाँ पर कवि का, मंगलेश डबराल का कहना यहाँ पर यह है कि जो मुख्य गायक जो है, उस मुख्य गायक को तो सारे लोग देखते हैं, सारे लोग उसकी वाहवाही करते हैं, लेकिन इस मुख्य गायक को बल देने वाला कौन है? वो संगतकार है, जो जो अलग अलग स्थितियों में जब वो फंस जाता है मुख्य गायक, अब कैसी कैसी स्थितियों में फंस जाता है, उसको कोई अंतरा याद नहीं रहता, कभी कभी वो अपनी धुन में खो जाता है तो उसको वापस जो है राग के अंतरे में लेके आता है, भूल जाता है कभी किसी चीज को तो वापस वो थोड़ा सा पीछे से बोलता है तो वापस उसको शक्ति मिल जाती है। समझ रहे हैं ना? तो तात्पर्य कहने का यह है, भाव यह है कि संगतकार केवल महफिल में ही नहीं, कवि ये कहना चाह रहे हैं केवल नाटक में ही नहीं, केवल फिल्म में ही नहीं, केवल संगीत के प्रोग्राम में ही नहीं, अपितु यहां इर्द गिर्द भी जो मुख्य व्यक्ति होता है, जो आज हीरो बन चुका होता है, आज नायक है मान लीजिए, उसको नायक बनाने में भी छोटे छोटे या जो नहीं दिखते हैं उनकी भूमिका रहती है। तो कवि का मतलब है, कवि के कहने का तात्पर्य है कि उनकी अवहेलना नहीं करनी चाहिए, उनको भुलाना नहीं चाहिए, उनको कभी छोटा नहीं आंकना चाहिए, यही भाव है। तो चलिए पढ़ लेते हैं थोड़ा। संगतकार कविता गायन में मुख्य गायक का साथ देने वाले संगतकार की भूमिका के महत्व पर विचार करती है। संगतकार केवल गायन में ही नहीं, फिल्म, नाटक, फिल्म में फ के नीचे बिंदु लगता है, फिल्म, नाटक आदि में भी होते हैं। संगतकार मुख्य गायक का साथ देता है। जब मुख्य गायक भारी आवाज में गाता है तब वह अपनी कोमल सुंदर आवाज में गायन को और अधिक सुंदर बनाता है। एक बात तो यहीं आ गई, आपसे पूछेंगे वहां प्रश्न पत्र में पूछेंगे कि बताइए साहब कि उसका क्या महत्व है संगतकार का, तो आप यहां से चुरा लीजिए एक लाइन तो, कि साहब वो भारी आवाज में गाता है ना, तो वो पीछे से कोमल सी आवाज में गा करके उस भारी आवाज को, उस भारे स्वर को, उस चट्टान जैसे स्वर को भी कोमल बना देता है, लोगों की कान को खाता नहीं वो।
ठीक है, ठीक है सर। तो एक बात ये हो गई। आगे आगे वे कह रहे हैं और वह बना देता है, वह शिष्य हो सकता है। वो कह रहे हैं कि वह शिष्य भी हो सकता है। कौन? जो पीछे से गा रहा है वो शिष्य भी हो सकता है और छोटा भाई भी हो सकता है। जब मुख्य गायक अंतरे की जटिलताओं में खो जाता है, एक ये भी बात है। अब दूसरी विशेषता आ गई उसकी। अब आपसे पूछा जाए तो कि वो कहाँ कहाँ साथ देता है, तो जब वो अंतरे में, अंतरे की जटिलताओं में कहीं तान, आलाप, ये सब म्यूजिक की बातें हैं। तान कैसे ली जाती है, आलाप कैसे लिया जाता है। आप कभी सोचते होंगे यार ये आऊ क्या करते रहते हैं, ये वो आऊ नहीं है। आप सोचते होंगे यार ये आ क्या है यार, ये नहीं क्या, वो आ ऐसे ही नहीं है, वो स्वरों की बातचीत है, वो स्वरों का अपना एक डिसिप्लिन है, वो स्वरों का एक प्रारूप है, एक फ्रेम है। ठीक, ठीक है सर। तो जब मुख्य गायक अंतरे की जटिलताओं में खो जाता है या सरगम को लांग जाता है, सरगम तो जानते होंगे सारे गम पधनी, वही सरगम को लांग जाता है। कभी कभी ऐसा होता है वो सरगम से बहुत दूर चला गया, अपना खो गया पूरा अपने गाने बजाने में। अब गाने में खो गया है तो वो पीछे से थोड़ा सा हल्का सा बोलेगा, बोलते ही उसको याद आएगा वहां जाना है। अब सोचो वो नहीं होता तो खोया ही रहता वो तो नहीं। हाँ, तो तब संगतकारी स्थायी को, स्थायी का मतलब होता है जो गाने की जो दो लाइनें प्रमुख होती है या पहली लाइन जो शुरू की जाती है वो स्थायी होती है। तब संगतकारी स्थायी को संभाल कर गायन को आगे बढ़ाता है। कभी कभी वह मुख्य गायक के गिरते हुए स्वर को उठाता है। कभी कभी लगता है कि उसका स्वर जो गिर गया अब एकदम से मंद मंद हो गया, एकदम से बुझ सा गया है, तब वो थोड़े सा उसमें चिंगारी देता है, अपनी आवाज से बोलता है, बोलते ही उसमें फिर ताकत आ जाती है। तो वह उसे एहसास दिलाता है कि वह अकेला नहीं है, यह भी एहसास दिलाता है। कभी कभी वो सोचता है यार मैं ही गा रहा हूँ, उसका आवाज़ जब मंद्र पड़ जाता है तो वो धीरे से आवाज़ लगाता है, उसको शक्ति आती है, हाँ यार मेरे पीछे बैठा हुआ कोई। तो वह मुख्य गायक के समान अपने स्वर को ऊंचा उठाने का प्रयास नहीं करता। मुख्य गायक की आवाज़ तेज होती, लेकिन वो क्या करता है, अपने आवाज़ को धीरे ही रखता है। क्यों नहीं करता? यह उसकी विफलता अथवा कमजोरी नहीं है। ऐसा नहीं है कि उसे गाना नहीं आ रहा है, उसकी विफलता नहीं है कि वो अपनी आवाज को बढ़ा नहीं रहा, बढ़ा सकता है वो, लेकिन क्यों नहीं बढ़ाता है? तो लेखक कह रहे हैं यह तो उसकी मानवता है, ऐसा करके मुख्य गायक के प्रति आदर प्रकट करता है। समझ रहे हैं ना? ऐसा करके वो क्या कर रहा है, मुख्य गायक के प्रति आदर भाव दिखा रहा है। ज्यादा जोर से गा देगा तो उसकी आवाज मुख्य गायक की दब जाएगी, उसकी ऊंची हो जाएगी, तो इससे उसका अपमान हो गया ना। इसीलिए उस संगतकार की यह मानवता है कि वह उससे ऊंचे स्वर में नहीं गाता है।
मुख्य गा, अब देखिए प्रति आदर प्रकट करता है। अब देखिए, अब यहां से शुरू होगी कविता। मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह आवाज सुंदर कमजोर कांपती हुई थी। डबरेश सॉरी मंगलेश डबराल यह कह रहे हैं कि मुख्य गायक की चट्टान जैसी भारी आवाज और उस आवाज को मधुर बना रही थी एक आवाज और, वह कांपती हुई सी अपरिपक्व सी आवाज, यानी अपरिपक्व सुर को लिए हुए वह संगतकार की आवाज थी। ठीक है, या ये कह सकते हैं कि मंगलेश डबराल कहते हैं, कवि मंगलेश डबराल यहाँ पर संगतकार का वर्णन करते हुए कह रहे हैं कि मुख्य मुख्य गायक की चट्टान जैसी भारी आवाज को संगतकार क्या करता है, अपनी सुंदर आवाज या अपने सुंदर और अपरिपक्व सुर से सुंदर बनाता है या कोमल बनाता है। ठीक, वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य। कवि कह रहे हैं कि मेरे अनुमान से, मेरे अंदाजे से वह या तो गायक का छोटा भाई है या उनका शिष्य है, अथवा या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार, या कोई पैदल चलकर पैसे के अभाव में, या बड़ी बड़ी आ, ऐसे समझ लीजिए कि पैदल चल करके आने वाला, मतलब इतनी लगन है उसमें संगीत के प्रति कि वह पैदल चल करके संगीत सीखने आया है, या उसका रिश्तेदार हो सकता है। ठीक है, क्यों कह रहा है वो ऐसे? इसीलिए कह रहा है क्योंकि उसकी उसका आपसी जो है प्रेम इतना है। जब कभी मंगलेश ने जब ये देखा कि उनका प्रेम है इतना आपस में, उनका उनका व्यवहार है इतना प्यारा कि वे अंदाजा लगा रहे हैं कि या तो वह उनका शिष्य है या फिर उनका छोटा भाई है मुख्य गायक का, या फिर बड़ी लगन के साथ पैदल चल करके म्यूजिक सीखने आने वाला उनका कोई रिश्तेदार है, म्यूजिक सीखने आया हुआ उनका कोई रिश्ते रिश्तेदार है, संगीत सीखने आने वाला कोई रिश्तेदार है, जो मुख्य गायक की गरज में, जो क्या कर रहा है, मुख्य गायक की गरज में, माने मुख्य जो गायक है उनके भारी स्वर में, उनके स्वर की गर्जना में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से, माने सदियों से, हमेशा से, सदा से क्या कर रहा है, जो संगतकार है, जो पीछे गाने वाला जो व्यक्ति है, जो पीछे गाने वाला गायक है, वह हमेशा से, सदियों से जो है अपने अपने सुंदर और कोमल स्वर से मुख्य गायक की गरज को, मुख्य गायक की भारी आवाज को सुंदर बनाता आया है। समझ आया? आया सर। गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में, तात्पर्य यह है कि गायक, मुख्य गायक जब गीत के अंतरों की, गीत के अंतरे होते हैं, ठीक है, गीत के अंतरे, उनकी तानों के, तान आलाप बनाते हैं, उनकी तानों के या उसके शास्त्र में, उन कठिन तानों में या कठिन शास्त्र में जब फंस जाता है मुख्य गायक, जब मुख्य गायक जब गीत के, मुख्य गायक, मुख्य गायक जब गीत के अंतरों की जटिल तानों में जब फंस जाता है, तब खो चुका होता है या अपने ही सर खो चुका होता है, क्या है, जंगल में खो चुका होता है, फंस जाता है, खो खो जाता है। मुख्य गायक जब गीत के अंतरों की जटिल तानों में जब खो जाता है, खो जाता है, क्लासिकल में क्लास करते करते उसको पता नहीं मैं कैसे घूम करके आऊंगा, वहीं का वहीं आना ना वापस, सा से शुरू हुए या प से शुरू हुए, कहाँ से शुरू हुए, वहीं से लौट करके आगे जाके वापस आना, तो वहां खो जाता है उस जंगल में। तब तब या अपने ही सरगम को लांग कर, और कभी कभी ऐसा होता है कि वो पूरी सरगम को लांग करके पता नहीं कहाँ चला जाता है, अलग सप्तक में चला जाता है, तब चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में। और जब वह अनहद नाद में चला जाता, अनहद नाद समझते हो? नहीं समझते सर। नाद दो प्रकार की होती है, नाद दो प्रकार की होती है, एक तो होती आहत, एक होती है अनहद। आहत का माने होता है जब दो पदार्थों को टकरा करके या दो वस्तुओं को टकरा करके जब कोई आवाज पैदा होती तो उसको आहत कहते हैं। जैसे ताली बजाई आपने, हारमोनियम बजाया, सारंगी वायलिन बजाई आपने, गिटार बजाया आपने, कुछ भी। अनहद का मतलब होता है जिसको बजाना नहीं पड़ता, जो प्रकृति में अपने आप से व्याप्त है या फिर आपके अंदर गूंज रही है।
तो कहने का मतलब है, पहली बार बोले कि मुख्य गायक जब मुख्य गायक जब गीत के अंतरों की कठिन तानों के जंगल में खो चुका होता है, या फिर या फिर क्या है, अपने ही सरगम को लांग कर अनहद नाद में चला जाता है। मतलब जो अपने अंदर एक गूंज है उसमें जो है डूब जाता है। रास्ता कहां से मिलेगा? तो जब अनहद नाद में खो जाता है तब संगतकार ही स्थायी को संभाले रहता है। तब संगतकार ही ना उस गीत की लाइन को पकड़े रहता है, वही उसको याद दिलाता याद दिलाती, तुरंत वो पकड़ लेता हो जा करके। नहीं पकड़ाए तो गाना अधूरा ही रह जाएगा, है ना। जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान। देखिए कितनी प्यारी बात बोली है कि जैसे वो संगतकार जो है वो मुख्य गायक का सामान कोई पीछे छूट गया है उसको संभाले हुए है। ठीक ठीक है सर, अच्छा लग रहा है ना, अच्छा चैप्टर। जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौ सिखिया था। नौ सिखिया मानी नया नया सीखने वाला, नया नया सीखने वाला, ठीक है, नया नया सीखने वाला, कि अब वो उसको याद दिला रहा है। अब जैसे वो भटक गया है ना, अनहद नाद में चला गया है और उसका सप्तक छूट गया है, उसका अंतरा छूट गया, वो भूल गया मुझे कहाँ जाना है, ठीक है, कौन से गाने में मैं था, ठीक है, तब वो उसे याद दिलाता है। और याद ये भी दिलाता है कि जब तुम नए नए सीखते थे संगीत तब भूल जाया करते थे ना, वैसे अब भी भूल गए हो। वो पुरानी चीजें उसे याद दिलाता है कि जब तुम नए नए सीखते थे तब ऐसे ही भूल जाया करते थे। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला। देखिए दोस्तों, सप्तक सात स्वरों का जो है एक, सात स्वरों का एक जो है, सात स्वर तो नहीं होते उसमें, बारह स्वर होते हैं। बारह स्वरों का एक जो है एक समूह होता है। तो तो क्या होता है कि म्यूजिक में तीन सप्तक होते हैं। पहले वाले को बोलते हैं मंद्र सप्तक, उसमें भी क्या है बारह स्वर होते हैं। दूसरे वाले को बोलते हैं मध्य सप्तक, उसमें भी क्या है बारह स्वर होते हैं। और इस वाले को बोलते हैं तार सप्तक, माने लास्ट वाले को, इसमें भी बारह स्वर होते हैं। अब मंद्र आवाज, सामान्य आवाज और तीखी आवाज। तार सप्तक में तीखी आवाज होती है, तो आपको मालूम है कि जब नीचे से कोई आदमी बोलता है, मान लीजिए, मानी आवाज जो अपन सामान्य आवाज बोलते हैं उससे नीचे आवाज बोलेगा, जैसे जैसे अमिताभ बच्चन बोलते हैं देवी और सज्जनों, है, और वो धर्मेंद्र बोलते हैं, राजकुमार बोलते हैं जानी, है ना। ये सब क्या है? ना तलवार की धार से, ना गोलियों की बौछार से, ये मंद्र सप्तक है। जो हम बात कर रहे हैं वो मध्य सप्तक है। जो चीख करके बोला जाएगा वो तार सप्तक है। तो ये कह रहे हैं कि तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, मानी जब आ, मंगलेश डबराल कह रहे हैं कि जब जब मुख्य गायक का तार सप्तक में गला बैठने लगता है, प्रेरणा साथ छोड़ती, उत्साह अस्त होता हुआ, तब उसकी प्रेरणा जो है, अंदर जो उसकी प्रेरणा है वो उसकी साथ सी छोड़ती जाती है। जब प्रेरणा उसकी उसका साथ छोड़ने लगती है कि गला बैठ गया, अब कैसे गाएंगे कैसे गाएंगे, जब प्रेरणा साथ छोड़ती हुई मालूम पड़ती है और उसका जो उत्साह था गाने के प्रति वो जब डाउन होता जाता है, जब उस उत्साह उसका गिरने लगता है, तब तब आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, और आवाज से राख जैसा राख जैसा कुछ गिरता हुआ, राख मानी जैसे आवाज में एक एक पहले तो एक तेजस्विता थी, एक अग्नि जैसे जल रही थी, एक तेज था आवाज में, और अब जैसे राख जैसी आवाज हो गई, मतलब आवाज जैसी अब एकदम से बुझी बुझी सी जैसी आवाज हो जाती है, बुझा बुझा सा जैसे स्वर हो जाता है। उस वक्त तभी मुख्य गायक को ढांढस बधाता, तभी उस मुख्य गायक को क्या है, सांत्वना देता हुआ, उसको ढांढस बधाता, उसको धैर्य बधाता हुआ कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर। पीछे से वो थोड़ा सा हल्का सा स्वर मारता है और कभी-कभी वह यूं ही देता है उसका साथ, और कभी-कभी जरूरत नहीं होती तभी उसका साथ देता रहता है, थोड़ा-थोड़ा बीच-बीच में गाता रहता है, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है। क्यों गाता रहता है? ये बताता रहता है कि अरे तुम अकेले नहीं हो, मैं भी साथ में हूं। मतलब उसको शक्ति देता रहता है, बल देता रहता है। और यह कि फिर से गाया जा सकता है, गाया जा चुका राग। और एक ये भी बताता है कि जो तुम गा चुके हो ना पहले कभी, वो भी गा सकते हो अभी, मैं हूं साथ में। तुम जो गाए थे पहले वो मुझे आता है, हम दोनों गा लेंगे मिल करके, इसलिए गा सकते हो, मैं साथ में हूं। और उसकी आवाज में जो एक हिचक सुनाई देती है, उसकी आवाज में एक हिचक सुनाई देती है, क्या? एक, एक ऐसे समझ लीजिए, एक वो पूरा खुल करके नहीं गाता, उसकी आवाज में एक हिचक होती है, एक स्पष्ट अस्पष्टता होती है। क्यों वो हिचक, और उसकी आवाज में जो एक हिचक सुनाई देती है, हिचक हिचक साफ सुनाई देती है, या अपने स्वर को ऊंचा न उठाने की कोशिश है। वो आवाज में हिचक है, एक अस्पष्टवादिता है, वो अपने आवाज को ऊपर नहीं करना चाह रहा है। सोच रहा है आवाज ऊपर तो नहीं हुई, आवाज बोल रहा है तो मन में ये हो रहा है कहीं यार ऊपर तो नहीं हो गया। ये जो हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को वह ऊंचा नहीं उठाने की कोशिश कर रहा है, उसका कारण क्या है? उसे विफलता नहीं माने, उसकी ये असफलता नहीं माने, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए। वो उसकी मानवता है, क्योंकि वह अपने गुरुजी को, वह अपने साथी को, अथवा वह अपने मुख्य गायक को जिसके साथ वह गायकी कर रहा है, उसकी आवाज़ से अपनी आवाज़ को ऊपर उठा करके उसकी उसकी इमेज जो है, उसकी एक छवि जो है, उस छवि में किसी भी तरीके की गुस्ताखी नहीं करता। मतलब तात्पर्य ये हो गया कि जो वो उसका ऊंचा स्वर है, गायक का जो मुख्य स्वर है, उस स्वर से अपने स्वर को वह नीचा ही रखता है। क्यों? वह सोचता है कि इससे मेरे गुरुजी का आदर कम ना हो जाए, इससे मेरे गुरुजी का अनादर ना हो जाए। यदि मैं ऊंचा गाऊंगा तो मेरे गुरुजी का अनादर हो जाएगा। आशा करूं कविता अच्छी लगी होगी। एक बार थोड़ा सा अर्थ मैं और बता देता हूं तो और स्पष्ट हो जाए। चलिए चलते हैं, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं। चलिए देखिए, हाँ और नीचे चल लीजिए थोड़ा, संगतकार, हाँ यहां से चलिए। मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह आवाज, वह आवाज सुंदर कमजोर कांपती हुई थी। माने कवि मंगलेश डबराल कह रहे हैं, संगतकार का वर्णन करते हुए, संगतकार का वर्णन करते हुए मंगलेश डबराल कह रहे हैं कि मुख्य गायक की भारी चट्टान जैसी आवाज को, आवाज को संगतकार क्या है, अपने अपरिपक्व, अपरिपक्व माने जिसका स्वर पक्का नहीं हो रखा है अभी तक, जो अभी तक क्या है पक्का स्वर नहीं लगाना सीखा है, अपने अपरिपक्व स्वर, स्वर से कांपती हुई आवाज से जो है उसको कोमल बनाता है, सुंदर बनाता है। किसको? उस भारी आवाज को। मंगलेश डबराल कह रहे हैं कि संगतकार अपनी अपरिपक्व और सुंदर आवाज से मुख्य गायक की भारी और चट्टान जैसी आवाज को कोमल और सुंदर बनाता है। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है अथवा उनका कोई शिष्य है अथवा बड़ी लगन से संगीत सीखने के लिए पैदल चल करके आने वाला कोई रिश्तेदार है, जो मुख्य गायक की गर्जना में, मुख्य गायक की गर्जना, मुख्य गायक के गर्जना जैसे स्वर को क्या अपनी गूंज मिलाता, मुख्य गायक की गरज में, मानी मुख्य गायक की गर्जना में, मुख्य गायक की तेज आवाज में जो है अपनी सुंदर और कोमल आवाज जो है प्राचीन काल से ही मिलाता आ रहा है। कौन? संगीत संगतकार। और गायक जब, और कह रहे हैं कि गायक जब गीत के अंतरों की कठिन तानों के जंगल में जब खो चुका होता है, मुख्य गायक जब गीत के अंतर, मुख्य गायक जब गीत के अंतरों की कठिन तानों के जंगल में जब खो चुका होता है, या अपने ही, या फिर अपनी ही सरगम को लांघ कर भटकता हुआ अनहद नाद में चला जाता है, अपनी आवाज की गूंज में चला जाता है, तब संगतकार ही क्या है, गीत की स्थायी को संभाल कर रखता है। वैसे जैसे उसका सामान जो है, जैसे मुख्य गायक का कोई पीछे छूटा हुआ सामान जो है, सामान जो है वो संभाले रखता है और उसे याद दिलाता रहता है। उस मुख्य गायक को संगतकार उसका बचपन याद दिलाता रहता है, जब वो नया नया संगीत सीखने गया था अथवा सीखता था, जब कभी वह इसी तरीके से अपने स्वर को या अपनी सरगम को भूल जाया करता था, अपने गीत के अंतरों को भूल जाया करता था, वो समय उसको वापस याद दिलाता है। और तार सप्तक में जब तेज स्वर में जब उसका गला बैठने लगता है और उसकी प्रेरणा अथवा उसका उत्साह जब कम हो जाता है, तब संगतकार ही जब और आवाज जो है एकदम मंद पड़ जाती है, आवाज में वह तेजस्विता नहीं रहती, आवाज जब बुझी बुझी सी हो जाती है, स्वर जब कम हो जाता है, तब मुख्य गायक को संगतकार ही अपने स्वर से ढांढस और धैर्य बंधाता है। और कभी-कभी वह कभी-कभी वह यूं ही बीच-बीच में उसका साथ देता रहता है, यह जताने के लिए, यह बताने के लिए कि तुम अकेले नहीं हो, मैं भी तुम्हारे साथ में हूँ, और जो राग तुम पहले गा चुके हो वो मुझे भी आता है, इसलिए तुम उसको वापस गा सकते हो, मैं तुम्हारा साथ देता ही रहूंगा। और कवि मंगलेश डबराल कह रहे हैं कि उसकी आवाज में जो एक हिचक सुनाई देती है, एक जो अस्पष्टता दिखाई देती है, अथवा उसकी आवाज में जो एक एक जो है हिचक आपको साफ-साफ सुनाई देती है कि वह खुल करके नहीं बोल रहा है, वह इसलिए नहीं है वह वो हिचक और अपने स्वर को ऊंचा नहीं उठा रहा है, अपने स्वर को ऊंचा नहीं उठाने की जो वह कोशिश कर रहा है, ये उसकी कोई विफलता नहीं है, ये उसकी कोई असफलता नहीं है कि वह ऐसा नहीं कर पा रहा है। वह अपनी आवाज़ को दबाने की कोशिश कर रहा है अथवा वह हिचक से अथवा वह खुल करके संकोचवश नहीं बोल रहा है, वह संकोचवश खुल करके नहीं बोल रहा है अथवा अपनी आवाज को वह दबाए हुए है। इसका मतलब यह नहीं है कि वो असफल है, उसने कुछ सीखा हुआ नहीं है, उसको कुछ आता हुआ नहीं, आता नहीं है, बल्कि यह उसकी मानवता और मनुजता है कि वह अपने गुरुजी का आदर नहीं करता, वह अपने गुरुजी का वह अपने गुरुजी का यह सोच के अनादर नहीं करता है कि यदि मेरी आवाज़ इनसे ऊपर हो गई तो सभा में जो है इनकी आवाज़ दब जाएगी और मेरे गुरुजी का या मेरे उस्ताद का जो है अनादर हो जाएगा। यह सोच करके वह अपनी आवाज़ को दबाए ही रखता है अथवा कम किए ही रखता है। यह संगतकार की भूमिका थी, यह संगतकार का अपना महत्व था समाज में, देश में नायक को बनाने में अथवा किसी मुख्य व्यक्ति को बनाने में बहुत सारे लोगों का सहयोग सदा ही पीछे से रहता है। हमें उस पीछे वाले सहयोग को कभी भूलना नहीं चाहिए। यह नहीं सोचना चाहिए कि मैं जो हूँ मैं ही रहूँगा। हो सकता है कि आपके पीछे जो खड़े हुए लोग हैं वो आपको जो क्रेडिट में आपको जो जो यश मिलता है उसमें अपनी भूमिका अथवा अपना जो है भाग नहीं जतलाना चाहते, लेकिन आपको कभी भी उनके उपकार को नहीं भूलना चाहिए। यही कहने का भाव था। आशा करूंगा कि यह चैप्टर आपको बहुत अच्छे तरीके से और आनंदित तरीके से आपको समझ में आया होगा। आपने आनंद लेके इसको पढ़ा होगा और आपने यह सीख भी ली होगी कि आपके पीछे जिन जिन का सहयोग है आप उनका सहयोग सदा मानते रहेंगे। आगे की पाठ्यचर्या में हम अग्रिम कक्षा में नए नए किसी पाठ्य वस्तु के साथ में, नए किसी अध्याय के साथ में फिर से मुलाकात आपसे करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आनंदित रहिए, स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। जय तु भारतम, जय तु संस्कृतम। नमस्कार साथियों, नमस्कार मित्रों।